Hello, good morning friends. Welcome to your channel Bpositive. Myself Vatshika, and, uh, let's come with 5 word for fun, uh, जो हम सबके लिए बहुत, uh, <laughs> स्ट्रॉन्ग वोकैब देने वाला है, बहुत, uh, हमारी हेल्प करने वाला है आगे इंग्लिश सीखने में और इंग्लिश समझने में, uh, टफ और हार्ड वर्ड को टैकल करने में। तो आइए देखते हैं आज क्या है। <clears throat> सॉरी गाइस, आजकल मौसम बहुत इवन और चल रहा है ना, तो उसका फ़र्क आपको दिख रहा होगा। <laughs> तो देखते हैं वर्ड्स ऑफ द डे में क्या क्या है। Feud, restrain, evict, stagnant and brink. ठीक है, आइए वन बाय वन करके देखते हैं क्या है। तो सबसे पहले है फ्यूड। आप स्पेलिंग देख रहे हैं एफ ई यू डी। इसकी मीनिंग होती है झगड़ा करना, लड़ाई करना, मतभेद होना, ठीक है, कह सकते हैं। और ये न्यूज़ में कहाँ से है पहले तो ये देखते हैं, तब आगे की चीज़ें हमारे लिए और सरल हो जाएंगी। 5 ईयर आफ्टर फ्यूड, मतलब 5 वर्ष के लंबे चौड़े झगड़े के बाद Akhilesh meets uncle Shishupal announces tie up. तो उन्होंने अभी टाई अप करने का सोचा है। 5 साल तक बहुत उन दोनों के बीच में कहा सुनी रही, बहुत तनातनी रही, और अभी फाइनली आप जान रहे हैं यूपी में इलेक्शंस आने वाले हैं असेंबली के, तो फाइनली इन लोगों ने ये सोचा है कि टाई अप कर लेना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे ये रेफरेंस वहीं से लिया गया है। इसका सिनोनिम देखिए, quarrel, argument, dispute and differ. Differ से डिफरेंसेस बने हुए हैं, ठीक है, भेद होना। एंटोनिम देखिए, फ्रेंडलीनेस, रिकॉन्सिलिएशन जो कि अभी ये करने वाले हैं, एंड क्लैनशिप। क्लैनशिप मीन्स होता है कि एक, एक गढ़ हो जाना, एक परिवार हो जाना। क्लैन का एक्चुअली यहाँ पे मतलब होता है कोई वंश पर्टिकुलर, तो वहाँ से ये क्लैनशिप बना दिया गया है। अ, हम एक ही क्लैन के हैं कहते नहीं हैं, हम एक ही क्लैन के हैं और हमारी क्लैनशिप बहुत अच्छी रहेगी, तो इस तरीके से। एग्जाम्पल देखिए, the feud between different caste of society on reservation seems like everlasting. ठीक है, ये जी, अ, जितने भी लड़ाई झगड़े हैं, डिफरेंसेस हैं रिजर्वेशन को लेके अलग-अलग कास्ट में, वो बहुत ही एवरलास्टिंग। एवरलास्टिंग का मतलब होता है कि इमोर्टल, कभी भी ना ख़त्म होने वाला। ओके, तो I hope आपको समझ आ रहा होगा। नेक्स्ट वर्ड पे मूव करते हैं, रिस्ट्रेन। ठीक है, रिस्ट्रेन का मतलब होता है नियंत्रित करना, एक और मतलब होता है प्रतिरोध करना। ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो सेंस लिया गया है वो नियंत्रित करना ही होता है। आइए देखते हैं न्यूज़ में कहाँ से है ये। अ, देखिए कितना <laughs> डिस्कस्टिंग है। Pak took step in 2020 to restrain anti India terror outfit, ऐसा यूएस की रिपोर्ट में बताया गया है। तो आपको लगता है ऐसा होगा, लेकिन चलिए न्यूज़ में है तो हमें क्या, हम तो देख लेते हैं, हमें तो मीनिंग से मतलब है। अ, इसकी सिनोनिम होगी चेक, मीन्स चेक देते हैं ना कि रुक जाओ वहीं पे। प्रिवेंशन किसी चीज़ का, तो ये प्रिवेंट वर्ड है। इनहिबिशन, इनहिबिट किया गया है। एंड फेंड, फेंड भी एग्जैक्टली यही होता है। एंटोनिम देखते हैं, फोर्स करना मीन्स रिस्ट्रेन की जगह पे फोर्स करना, कंपेल करना किसी भी चीज़ को करने के लिए, एंड इनकरेज करना, उत्साहित करना, एंड प्रोवोक करना, आफ्टर ऑल हेल्प करना। ठीक है, एग्जाम्पल देखिए, दो एग्जाम्पल यहाँ पे लिए गए हैं, दोनों का सेंस थोड़ा सा अलग है, आपको अच्छे से क्लियर हो जाए इस वजह से मैंने यहाँ पे लिया हुआ है। देखिए, RBI has taken measures to restrain inflation. RBI bankers bank क्या होती है कि वो इन उसका मेन पर्पज़ ही यही होता है, आप जीएस में कई बारी पढ़े होंगे रोल ऑफ आरबीआई। तो इन्फ्लेशन को रोकना, उसे कैटर करना, उसे संभाल के रखना, इन बैलेंस रखना, ये सारे काम होते हैं। तो वही है कि वो मेजर्स लेती रहती है, लिया है उसने टू रिस्ट्रेन इन्फ्लेशन। ठीक है, आरबीआई की फुल फॉर्म आप जान रहे होंगे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। दूसरा देखिए, ड्रग एडिक्टेड, यहाँ पे पर्सन की बात हो रही है, any one, drug addicted can't get them restrained longer. अब यहाँ पे देखिए रिस्ट्रेंड वर्ड जो है वो एज ए एडजेक्टिव यूज हुआ है, like restrained person, restrained company, ठीक है, uh, जिसे नियंत्रित कर लिया गया हो। तो वो कह रहे हैं कि अपने आप को बहुत रिस्ट्रेंट बहुत देरी तक नहीं रख सकते जिन्हें रियल में ड्रग की एडिक्शन लगी जाती है। ये तो हो गई रिस्ट्रेन की बात। अब रिस्ट्रेन में ही अगर हम टी ऐड कर देते हैं तो इसका थोड़ा सा चेंज हो जाता है सेंस। उसका मतलब होता है संयम, ठीक है, संयमित करना जिसे आ, कहते हैं, मीन्स नियंत्रित करना थोड़ा सा एक्सट्रीम वर्ड हो जाता है और संयमित करना एक बहुत ही सॉफ्ट वर्ड है। तो यहाँ पे अगर आप टी ऐड कर देंगे तो वहीं से इसका अर्थ चेंज हो जाएगा। रिस्ट्रेंट का मतलब होता है संयम रखना, संयमित करना खुद को, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे टी इरेज कर देते हैं तो रिस्ट्रेन का मतलब नियंत्रित करना, जो कि मैंने आपको बता ही दिया। नेक्स्ट वर्ड पे मूव करते हैं, एविक्ट। एविक्ट की मीनिंग जान लेते हैं पहले। बेदखल करना, कहीं से, किसी कानून से, किसी रूल से, किसी अथॉरिटी से, ठीक है। तो यहाँ पे ये सेंस है और ये दिया भी उसी सेंस में न्यूज़ में भी।
सुप्रीम कोर्ट अलाउज रेलवे, उन्होंने रेलवे को अलाउ किया टू इविक्ट, बेदखल करने के लिए अनऑथराइज्ड सेट, सेटलर्स जो भी हैं वहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से। मीन्स रेलवे के आसपास में जो ऐसी झुग्गी झोपड़ी डाल के फिर वहाँ पे प्रॉपरली सेटअपमेंट होने के लिए स्टेप्स ले लेते हैं, तो उन्होंने फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने अभी अलाउ कर दिया है। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट को थोड़ा सा हाईलाइट करके बताने का ये मतलब है कि वो संरक्षक होता है फंडामेंटल राइट्स का, और अगर वो अलाउ कर रहा है तो आप ये भरोसा रख सकते हैं कि वो आपके किसी भी राइट का हनन नहीं कर रहा है, अभी तो वो आपको कहीं ना कहीं कोई रीसेटल होने के लिए जगह देगा या पहले से आपको वो बता रखा होगा, तो अभी इन्होंने अलाउ किया है तो रेलवे के लिए थोड़ा सा काम इजी हो गया है, राइट। सिनोनिम देखते हैं, expel, eject, oust and delodge, ठीक है। डीलॉज तो आप समझ ही रहे होंगे, लॉजिंग, डीलॉजिंग। एंटोनिम देखिए, एडमिट करना, बेदखल का जस्ट उल्टा, take in, keep and offer करना कुछ भी, राइट। एग्जाम्पल देखिए, the bill to restore the evicted tenants and to give them the legal right. Actually इसी का यहाँ पे थोड़ा सा एंटी सेंटेंस आ गया है कि जो बिल लाया गया है वो जितने भी इविक्टेड, अब यहाँ पे देखिए इविक्टेड एडजेक्टिव फॉर्म में यूज़ हुआ है, ठीक है। इविक्टेड टेनेंट्स, जितने भी किराएदार थे जो बेदखल कर दिए गए थे या कर दिए जाते हैं टाइम टाइम पे, मीन्स ऐसे क्या होता है कि जो ओनर होते हैं उनके सबके अलग-अलग पर्सनल रूल होते हैं कि आप इतने टाइम तक नहीं रह सकते, अगर आप इतने टाइम तक पेमेंट नहीं कर रहे हैं रेंट की तो आपको बेदखल कर दिया जाएगा। तो अभी दिल्ली गवर्नमेंट ने भी, और कोरोना के टाइम पे आपने देखा होगा बहुत बहुत सारी जगहों पे नोएडा वगैरह में भी प्रॉपर टेनेंट्स के लिए भी बिल आई थी, तो ये उसी से रिलेटेड है, उनको एक लीगल राइट देने के लिए। लीगल राइट का मतलब ये है कि जब एक प्रॉपर वे में रहते हुए, जब तक आप पे कर रहे हैं उसके अंतर्गत, ठीक है, मतलब कोई भी आपको कंपेल नहीं कर सकता, आपको ज़बरदस्ती बेदखल नहीं कर सकता। अगर आप किराया नहीं भी दे रहे हैं तो एक निश्चित टाइम आपको दिया जाता है कि इतने टाइम तक मीन्स आपको कोई कोई हार्म नहीं पहुंचा सकता, और वो टाइम ड्यू होने के बाद आपके साथ फिर भी इतना बुरा व्यवहार नहीं कर सकता कोई, कुल मिला के इतना कहने का मतलब है। नेक्स्ट वर्ड पे मूव करते हैं, थर्ड स्टैग्नेंट। स्टैग्नेंट वर्ड बहुत कॉमन है, आप सुनते ही होंगे, इकोनॉमी में एक्चुअली ये बहुत कॉमन है। इसका मतलब होता है स्थिर कोई भी चीज़, ठीक है। वैसे स्टैग्नेंट की अगर हम लिटरल मीनिंग की बात करें तो इसका अर्थ होता है आलसी, बहुत ही सुस्त टाइप का। यहाँ पे ये न्यूज़ में क्यों है ये देखते हैं। Solution to stagnant price rising मतलब कि जो प्राइस है अभी, जो स्टैगनेंट प्राइस हो गई है, ये फार्मर्स के सेंस में कहा जा रहा है, तो उसका सॉल्यूशन ये चीज़ है। और अगर प्राइस को राइज़ करने के लिए ये बता रहे हैं कि इंटरक्रॉपिंग एक सॉल्यूशन हो सकता है। जब जैसे अभी आपने देखा होगा ना कि क्रेन सॉरी कैन फार्मर्स जो हैं वो इंटरक्रॉपिंग किया हुआ है उन्होंने, अलग-अलग और भी टाइप के क्रॉप उन्होंने अपने खेतों में लगाए हुए हैं विद केन। तो यहाँ पे वही है कि इंटरक्रॉपिंग एक ऐसा मीन्स हमारे लिए सहायक हो सकता है स्टैगनेंट प्राइस को राइज करने के लिए, ठीक है, एज अ सॉल्यूशन ये देख रहे हैं। सिनोनिम देखिए इसकी, स्लगिश, इसका तो लिटरल मतलब ही होता है सुस्त होना, पैसिव भी वही होता है, पैसिव पड़े रहना, एक्टिव का उल्टा होता है एक्चुअली ये। स्टेबल का मतलब स्थिर एंड फिक्स्ड का मतलब फिक्स्ड प्राइस से यहाँ पे एक्चुअली ले लिया गया है, ठीक है, जो कि आप घटा बढ़ा नहीं सकते, मतलब फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती जिसमें। एंटोनिम देखिए, बिल्कुल flexible, movable, very dynamic and boom मतलब कि बढ़ी जाना एंड ग्रोइंग, राइट। एग्जाम्पल देखिए, major new investment are aimed at reviving the stagnant economy. तो स्टैगनेंट इकोनॉमी यानी स्थिर इकोनॉमी को रिवाइव करने के उद्देश्य से बहुत सारे न्यू मेजर इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट लिए गए। जैसा कि आप देखते होंगे, आप जीएस पढ़ते होंगे तो उसमें जो है अलग-अलग तरीके से आरबीआई है और गवर्नमेंट भी है, वो रिवाइव करने के लिए, हाइक करने के लिए अपने रेट को एंड प्राइस को अलग-अलग इन्वेस्टमेंट्स करते रहती है। शेयर मार्केट में देखिए आप, बूम होता रहता है और अलग-अलग तरीके के बॉन्ड्स लेके आती है किसी पर्टिकुलर चीज़ को फिलअप करने के लिए। तो यहाँ पे उसी सेंस में ये बोला जा रहा है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, ये, ये इसका मतलब आपको समझ आ गया ना, स्टैगनेंट इकोनॉमी के सेंस में यूज़ किया गया है और इसका लिट लिटरल यूज़ कर लिया गया है, मीन्स स्टैगनेंट वाटर जो स्थिर वाटर है, ठीक है, उसमें क्या होता है कि मच्छर बहुत ज़्यादा उनकी मात्रा बढ़ जाती है, उनका द्विगुणन बहुत तेज़ी से हो जाता है स्टैगनेंट वाटर में, इसलिए कहते हैं पानी स्टोर करके नहीं रखना चाहिए। तो ये चीज़ें हैं यहाँ पे, समझ आ गया होगा आपको। नेक्स्ट देखते हैं ब्रिंक। ब्रिंक का आ, मतलब होता है कगार पे, ये देखिए लिखा भी है यहाँ पे, लेकिन इसको हम आ, कुछ प्रीपोजिशन और कुछ आर्टिकल के साथ यूज़ करके इसको हम एक अच्छा खासा फ्रेज में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। जैसे कि ब्रिंक का अगर आप ऑन the brink of इस तरीके से यूज़ करेंगे तो ये बेस्ट, और ये एक तरीके का इडियम भी है गाइस। आप देखिए, पहले तो न्यूज़ देखते हैं, the Afghan health system on the brink of collapse, ठीक है। अभी आप जान ही रहे हैं वहाँ पे पॉलिटिकल अफरा तफरी भी मची हुई है, हालाँकि पोस्ट ले लिया है उन लोगों ने अलग-अलग, लेकिन उस तरीके से स्टेबिलिटी नहीं आई है कि वो हेल्थ जैसी और एजुकेशन जैसी प्राइमरी नीड को अभी फुलफ़िल कर पाएँ। और उसमें से भी आप जान ही रहे हैं ये कोविड की इतनी मारा मारी।
तो यहाँ पे उसी सेंस में ये बताया गया है। तो इसका मतलब होता है कगार पे, ठीक है। कगार, एज का मतलब भी किनारा होता है, मार्जिन, रिम भी आप समझ ही रहे हैं। एक्सट्रीमिटी, एक्चुअली यहाँ पे ई होना चाहिए था, गलत थोड़ा सा स्पेलिंग टाइप हो गई है। एक्सट्रीमिटी मतलब होता है सिरा और वर्स मतलब भी वही, ठीक है। इसकी एंटोनिम देखिए, मतलब किसी भी सिरे पे होना, और एंटोनिम क्या है, मिडल। प्रॉस्पेरिटी का मतलब यहाँ पे है कि, कि, अ, यहाँ पे एक्चुअली ये पुअर, अ, ब्रिंक से ले लिया गया है कि गरीबी के कगार पे हैं या गरीबी में जी रहे हैं, एकदम लोअर लाइन पे जी रहे हैं, तो यहाँ पे प्रॉस्पेरिटी इस तरीके से बताया गया है। सेंटर किसी भी चीज़ का, एंड इनसाइड, ये सारे एग्जैक्ट क्लोज हैं एक दूसरे के, ठीक है। एग्जाम्पल यहाँ पे भी दो दिया गया है, थोड़े से अलग-अलग सेंस में, आपको बेहतर यूज करना पता हो इसलिए। The two nation are on the brink of war, ठीक है, आप इंडिया पाकिस्तान को ही ले लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं, he pulled the company back from the brink. ये देखिए, वो एकदम मार्जिन से, एकदम कगार से, मीन्स डूबते डूबते, यहाँ पे ये सेंस है कि डूबते डूबते बचा लिया, ठीक है, पुल्ड बैक कर लिया कंपनी को। ये थे हमारे, अ, 5 वर्ड फॉर Fun, और आपने डेफिनेटली सीखा होगा। नेक्स्ट वीडियो, अ, भी इसके बाद आ जाएगा जिसमें इडियम एंड, अ, होमोफोन्स बताए गए हैं। बहुत ही शॉर्ट वीडियो होगा guys, must watch and like, share, subscribe and comment. Thank you.